नवस्कार, मैं हूँ निशा, फुटबॉल तो आपने देखी होगी, क्या आप बता सकते हैं कि इसका आकार क्या है? गोल? क्या है सचुछ में गोल है? अगर इसको गौर से देखें, तो आपको इसमें कई आकार दिखाई देते हैं. क्या आपकर इसको नोटिस करके पता सकते हैं कि इसमें कौन-कौन से आकार और कितने आकार हैं? दरसल यह फुटबॉल कई पॉलिगंस या भहवुज से मिलकर बनी हैं. इस चित्र में जो आपको काले रंग के भहवुज दिख रहे हैं, वह हैं एक पंचकोन यानि पेंटगन हैं. और जो सफेद रंग के भहवुज हैं, वह शटकोन या हेक्सगन हैं. एक पेंटगन की प्रत्येक भुजाओं पर एक हेक्सगन मौजूद हैं. इस प्रकार पूरी सथा पर बारा पेंटगन और बीज हेक्सगन मौजूद हैं. कुल मिलाकर इसमें 32 सथा या फेसेज हैं. गनित की भाशा में इस तरह की आकरती को ट्रंकेडिट आइकोसा हेडरन कहते हैं. तो अब जानते हैं कि Truncated Icosahedron क्या है और कैसे बनता है दरसल Truncated का मतलब होता है काटना Truncated Icosahedron को इस Icosahedron नाम के आकार को काट कर बनाया जाता है इसमें 20 संभाहुत्रभुज वाले faces हैं और इसके vertex में 5 संभाहुत्रभुज आकर मिल रहे हैं जब इसके vertex को एक तिहाई काटा जाता है तो इस स्थान पर एक पंचभुज यानी pentagon मिलता है और equilateral triangle के इस सत्ह का बचा हुआ भाग hexagon के आकार का बन जाता है इस तरह इसमें 12 pentagon और 20 hexagon मिल जाते हैं इस तरह icosahedron को काट कर जो नई आकरती बनती है उसे truncated icosahedron कहते हैं कारबन के एक अप्रूप C60 की संरशना भी यही है इसको खोजने वाले विज्ञानिकों ने पाया कि इसकी संरशना एक architect बग मिनिस्टर फुलर के द्वारा बनाए गए जियोडेसिक टोम के समान है और इसी लिए इसका नाम बग मिनिस्टर फुलरेन रख दिया गया और इसकी संरशना फुटबॉल के भी समान है और इसी लिए इसको बकी बॉल भी कहते हैं इस फुलरेन की संरशना में कारबन के 60 atom 12 pentagon और 20 hexagon से बने ट्रंकिडिट आइकोसा हेडरन के आकार में व्यवस्तित रहते हैं अब तक हमने एक आइकोसा हेडरन solid के ही बारे में जाना इसके अलावा टेट्रा हेडरन, क्यूब, डोडेका हेडरन और ओक्टा हेडरन भी इसी शेरी के solids हैं पहली बार एक महादाशनिक प्लेटो ने इनका विस्तार से वर्णन किया था और उन्ही के नाम से इन्हें प्लेटोनिक सॉलिट्स कहते हैं तो अब हम प्लेटोनिक सॉलिट्स के बारे में चर्चा करेंगे और जाचेंगे और परखेंगे कि यह पांच ही क्यों होते हैं तो चलिए सबसे पहले लिंक में दिएगे टेंप्लेट्स को डाउनलोड करके चार्ट पेपर में चिपका लीजे और काट लीजे तो टेंप्लेट्स की साहिता से सभी पांस सॉलिट बना लेते हैं और फिर इन पर चर्चा करेंगे तो हमारे पाचो प्लेटोनिक सॉलिट बन कर तैयार हैं पहला प्लेटोनिक ITATRA HEDRN है टेट्रा माने चार और हड्रा माने फेशिस इसका मतलब है इसमें 4 ट्रेंगुलर फेशिस है Tetrahedron चार संभाहुत्रिभुच या Equilateral Triangle से बना है और हर एक Vortex में 3 Triangle मिलते हैं यदि हम Vortex में संभाहुत्रिभुच की संख्या 4 कर दें तो हमें Octahedron मिलता है जिसमें कुल 8 faces है जो संभाहुत्रिभुच है और कुल 6 Vortex है अब हम हर एक Vortex में एक और संभाहुत्रिभुच जोड़ दें तो आप देखेंगे कि हमें Icosahedron मिल जाता है Icosah का मितलब है 20 यानि कि इसमें 20 संभाहुत्रिभुच वाले faces होते हैं और इनमें कुल 12 Vortex होते हैं अब यदि हम Vortex में एक और त्रिभुच बढ़ा दें तो क्या अब भी हमें कोई बंद संद्रश्ना या क्लोड स्टक्चर मिलेगा यदि हम Vortex में एक और त्रिभुच बढ़ा देते हैं तो हमें इस तरह का एक सपाट आकार मिल जाता है यानि कि अब इन त्रिभुजों से एक बंद सनरशना मिलना संभव ही नहीं है यानि कि हम कह सकते हैं कि इन त्रिभुजों से किवल तीन प्लैटोनिक सॉलिट, टेट्राहेडरन, ओक्टाहेडरन और आइकोसाहेडरन ही संभव है चलिए इस त्रिभुज में समान माप का एक और साइट जोड़ देते हैं तो यह स्क्वाइर मिल जाता है और हर एक वर्टिक्स में समान माप के स्क्वाइर जोड़ देने से यह क्यूब मिल जाता है चूँकि इस cube में समान माप के 6 squares वाले faces हैं इसलिए इस cube को hexahedron भी कहते हैं अब यदि इस vertex में एक और face बढ़ा दें तो यहां एक सपाट आकार मिल जाता है यानि कि square से केवल एक ही platonic solid समभव है अब square face में एक और side बढ़ा दें तो face 5 side वाला pentagon हो जाएगा अब प्रतेक vertex में 3 pentagon जोड़ देते हैं तो यहां 12 faces वाला dodecahedron बन जाता है यदि हम इस vertex में एक और pentagonal face बढ़ा देते हैं तो अब यहां vertex इस तरह अंदर चला जाता है अब यहां platonic solid नहीं रह गया क्योंकि यहां एक convex structure नहीं है platonic solid एक convex sunrashna है इसका मतलग है कि इसकी सता के किसी भी दो बिंदूओं को मिलाने वाली रेखा इस sunrashna के भीतर से ही होकर जाएगा जबकि concave sunrashna में कम से कम दो बिंदूओं को मिलाने वाली रेखा इस sunrashna के बाहर से जाता है तो यहां एक सपाट आकार बन जाता है यानि कि किवन hexagon से एक बंद सनrashna बनना तो संभव ही नहीं है तो चलिए अब कागज की अपनी एक football बना लेते हैं इसके लिए link में दिएगे templates को download करके एक chart paper में चिपका लेते हैं और उनको काट लेते हैं और अब इन्हें इस तरह जोड़ना शुरू कर देते हैं कि प्रतेग pentagon की पाचों sites में 5 hexagon जुणें और हर एक vertex में 2 hexagon और 1 pentagon मिलें तो देखें बन गई हमारी कागज की football अब एक और activity करते हैं जिसमें paper straw और connector की मदद से यहां truncated icosahedron यानि की football की आकरती बना लेते हैं connector बनाने के लिए link में दिएगे templates को download करके मोटे chart paper पर चिपका कर 60 connector काट लेते हैं और paper straw के 4 cm लंबे 90 टुकडे काट लेते हैं 60 connector इसी लिए क्योंकि truncated icosahedron में 60 vertex हैं और 90 paper straw के टुकडे इसी लिए क्योंकि truncated icosahedron में 90 ages होती हैं गिनके देखिएगा paper straw और paper connector लेकर इस तरह जोड़ें कि एक pentagon बने और इसकी पांचों sides में 5 hexagon बने और फिर इसी तरह जोडते जाएं और इस प्रकार आकरती को पूरा करें तो बन गई है प्यारी सी football और अगर इन vertices में carbon atom रख दें तो यहाँ fullerene भी है तो आज आपने जाना कि यहाँ football कई polygons या भवभुजों से बनीवी एक बन संदशना है जो कि गोल दिखाई देती है इसके अलावा आपने जाना कि 5 तरह की platonic solids होते हैं और उनको बनाना भी स तो उम्मीद है कि जिस तरह आपको football खेलने और देखने में मज़ा आता है उसी तरह यहाँ paper की football और paper straw की football बनाने में भी मज़ा आएगा धन्यवाद क्यों है